हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। और आज हम देखेंगे कि Amar Jawan Jyoti को जो है मर्ज कर दिया गया है with the war memorial flame. तो Amar Jawan Jyoti क्या है उसके बारे में जानेंगे, war memorial क्या है उसके बारे में जानेंगे, रीज़न क्या है मर्ज करने का इन दोनों फ्लेम्स को, एंड साथ ही साथ जो नए statue की इनॉग्रेशन हुई है उसके बारे में भी जानेंगे। तो सबसे पहले जानेंगे कि Amar Jawan Jyoti है क्या। ठीक है, Amar Jawan Jyoti जो है 1971 में जो हमने वॉर जीती थी पाकिस्तान से, उनको आप कह सकते हैं वहाँ पे जितने भी हमारे इंडियन सोल्जर्स की डेथ हुई उनके लिए एक ट्रिब्यूट थी from the government of India, India के लोगों की तरफ से। तो it was a tribute to the Indian soldiers who lost their lives in 1971 war which we won against Pakistan. ठीक है, तो इसका स्ट्रक्चर यही है कि यहाँ पे एक ब्लैक मार्बल प्लिंथ है विद अ सेनोटैफ। ठीक है, वहाँ पे एक इन्वर्टेड राइफल है which is L one A one self loading rifle with a bayonet on the top on which the soldiers war helmet is placed. यहाँ पे सोल्जर का हमारा वॉर हेलमेट है and then we have this inverted L one A one rifle and cenotaph है, देन वी हैव मार्बल की प्लिंथ। यहाँ पे फोर बर्नर्स हैं, फोर अर्न्स हैं, जिनमें से जिनको कभी भी आप कह सकते हैं एक्सटिंग्विश होने नहीं दिया गया। एटलीस्ट एक बर्नर जो है वो हमेशा चलता है, बट जब कोई भी सेरेमनी या इंपॉर्टेंट डेज होता है या डे होता है तो ऑल द फोर बर्नर्स आप कह सकते हैं they are allowed to be burned and till the time till date आप कह सकते हैं कल के दिन तक it was never allowed to be extinguished. तो अब India Gate के पास ही हमारी Amar Jawan Jyoti थी, तो India Gate को ही क्यों चुना गया अब देखते हैं, क्योंकि India Gate एक ऐसी बिल्डिंग है जो ब्रिटिशर्स ने 1931 में कमेमोरेट की थी। क्यों? As a tribute to all the Indian soldiers, क्योंकि उन्होंने जितनी भी वॉर्स लड़ी थी on the behalf of Britishers, उन सभी को ट्रिब्यूट देने के लिए India Gate को इस्टेब्लिश किया गया था इन 1931। तो India Gate खुद में ही एक war memorial है, सिंबॉलिकली आप कह सकते हैं India Gate एक war memorial ही है। और जितनी भी आप कह सकते हो अराउंड 90,000 इंडियन सोल्जर्स के नाम जिन्होंने ब्रिटिशर्स की तरफ से लड़ाई लड़ी थी उनके नाम इस पे लिखे गए थे। तो इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1972 में Amar Jawan Jyoti को यहाँ पे इस्टेब्लिश किया था और अराउंड 13,000 सोल्जर्स के जो सोल्जर्स थे, जो डेड सोल्जर्स थे, उनके नाम यहाँ पे मेंशन किए थे। तो अब इसे मूव करने की बात क्यों की जा रही है? सबसे पहली बात कि तो जितने भी 1971 की वॉर में सोल्जर्स की डेथ हुई, तो गवर्नमेंट का ये कहना है कि सभी सोल्जर्स के नाम पहली बात तो यहाँ पे प्लेस्ड ही नहीं है, ठीक है, सभी के नाम यहाँ पे लिखे नहीं गए हैं जो सोल्जर्स मरे थे।
सेकेंडली, जो India Gate है वो हमारा एक कह सकते हैं सिंबल ऑफ कॉलोनियल पास्ट है, यानी कि हमारी गुलामी का एक प्रतीक है। तो हम अभी से इतना एक्सेप्ट नहीं करना चाहते कि India Gate is a symbol of our colonial past. तीसरी चीज़ कि जितनी भी लड़ाइयाँ हुई इंक्लूडिंग 1971 की वॉर, तो उन सारे सोल्जर्स के नाम ना कि Amar Jawan Jyoti पे हैं, ना कि India Gate पे हैं, बट National War memorial में आप कह सकते हैं लिखे गए हैं इन द गोल्डन लेटर्स। तो जितने भी, अ, हमारे, अ, सेना के लोग मरते हैं फ्रॉम आप कह सकते हैं टिल डेट, उन सभी के नाम जो हैं National War memorial में इंक्लूडेड है, इंक्लूडिंग द 1971 के वॉर सोल्जर्स जिन्होंने शहीदी प्राप्त की थी। तो गवर्नमेंट का ये कहना है कि सिर्फ और सिर्फ 1971 का वॉर नहीं, सारे के सारे वॉर्स के इम्पोर्टेंस इक्वल है। तो National War memorial में उन सभी के नाम जो हैं दिए गए हैं। तो नाइनटीन जो सेवेंटी वन की कमेमोरेशन की एज सच इतनी रिक्वायरमेंट हमें नहीं है। और लास्ट रीज़न यही है कि जो भी नया ग-, प्रोजेक्ट गवर्नमेंट ने 2019 में war memorial वाला इनॉग्रेट किया था, उसको इतनी अटेंशन या लोगों का आप कह सकते हैं प्यार प्राप्त नहीं हुआ था, तो इसलिए गवर्नमेंट चाहती है इस प्रोजेक्ट को प्रमोट करना, इसीलिए Amar Jawan Jyoti को आप कह सकते हैं मर्ज कर दिया गया है विद द War memorial की अमर ज्योति के साथ। तो एक नए statue की भी हमारे प्रधानमंत्री जी ने कल को अनाउंसमेंट की है कि एक कैनोपी होती थी India Gate के पास, जहाँ पे पहले किंग जॉर्ज द फिफ्थ का statue होता था, जो 1968 में रिमूव कर दिया गया था, तब वो दिल्ली के बुराड़ी एरिया में इस्टेब्लिश है, ठीक है। तो उसी कैनोपी को इस टाइम तक टिल डेट तक आप कह सकते हैं वो खाली रहता था, बट तो वहाँ पे अब नेताजी subhashchandrabose का statue लगेगा, which will be 28 feet high. तो टिल द टाइम एक्चुअली में जो statue है वो नहीं आ जाता, एक होलोग्राम statue जो है वो प्लेस किया जाएगा and it will be inaugurated on twenty third of January by the prime minister of India. तो अब हम National War memorial के बारे में कुछ जान लेते हैं कि National War memorial is also established आप कह सकते हैं India Gate के पास, 400 मीटर्स का ही डिस्टेंस है फ्रॉम India Gate, और 40 एकर्स में ये स्प्रेड किया गया है। और unified memorial for all soldiers, यानी कि जितनी भी लड़ाइयाँ हुई हैं, जितने भी सोल्जर्स की डेथ हुई है, सभी के नाम यहाँ पे लिखे गए हैं। और इसकी लोकेशन को लेके बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं इशू आ रहा था, तो India Gate का एट सी हेक्सागन जो है वो फाइनलाइज कर दिया गया था और इसका design with the help of competition choose किया गया। फाइनली अब इसके आर्किटेक्चर को देख लेते हैं। आर्किटेक्चर जो है 4 कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में डिवाइडेड है। तो पहला सर्कल है हमारा रक्षा चक्र, जो कि ट्रीज के थ्रू आप रो ऑफ ट्रीज जो है उसके थ्रू डिपिक्ट किया गया है, यानी कि जो लाइट्स आप देख रहे हैं, ट्रीज का सर्कल देख रहे हैं, पहले दिस इज द रक्षा चक्र जो रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे सोल्जर्स को, जो हमारी कंट्री को प्रोटेक्ट करते हैं। सेकेंड इज हमारा त्याग चक्र, जो कि चक्रव्यूह के कॉन्सेप्ट से लिया गया है, ठीक है, this is the second round हमारा। तो जितनी भी वॉल्स है वहाँ पे इंडिपेंडेंट ग्रेनाइट टैबलेट्स हैं, जहाँ पे आप कह सकते हो कि गोल्डन लेटर्स में हर एक सोल्जर का नाम लिखा गया है From the government of India every soldier those who have died for the country after या सिंस इंडिपेंडेंस, उन सभी का नाम जो है यहाँ पे वॉल्स में या इंडिपेंडेंट ग्रेनाइट टेबलेट्स पे लिखा गया है। एंड टिल डेट जितने भी सोल्जर्स जो हैं उनकी जिनकी डेथ होती है उन सभी का नाम लिखा जाता है who die at the line of duty. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफरेंट सोल्जर्स के नाम गोल्डन लेटर्स में लिखे गए हैं and these are updated on daily basis कि जितने भी सोल्जर्स की डेथ होती है जो लाइन ऑफ ड्यूटी पे मरते हैं उन सभी के नाम यहाँ पे from day to day activities के साथ साथ अपडेट होते रहते हैं। तो अब आता है हमारे पास थर्ड चक्र, दैट इज द वीरता चक्र, जिसको हम बोलते हैं सर्कल ऑफ ब्रेवरी, और ये covered with gallantry with six bronze crafted murals depicting the battles and actions of our armed forces. यहाँ पे ये डिपिक्ट कर रहे हैं हमारी बैटल्स को और actions of our armed forces. Last but not the least is the Amar Chakra. Amar Chakra है हमारा सर्कल ऑफ इमॉर्टैलिटी, और जहाँ पे आप देख सकते हैं कि this is the circle of immortality, ठीक है, and it has an obelisk and the eternal flame, यानी कि ओबेलिस्क है विद द इटर्नल फ्लेम, ठीक है। तो ये है architecture of the war memorial of India. तो आज के लिए इतना ही। Till then thank you so much.